ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्टल चैटर्स वन लास टाइम वर्ड का यूस किया गया है I am sure आपके मैंड में कुश्चन होगा लेकिन इस वीडियो के एंड तक देखने के बाद आप उजास साधा बात जान पाएंगे जो मैं आज आज आपको इस वीडियो में इस सिचिएशन के बारे में बता सकता हूँ तो ये वीडियो बहुत इंटरसिंग होगी इसे लासक जरूर देखिए लेकिन इस से पहले के वीडियो में आगे बढ़ों आपको बता दो मैं इस से पहले शील्ड वाला पूरा सेग्मेंट कवर कर चुका हूँ इससे पहले तो ये जान लेना जुरूर है कि one last time है क्या जैसे कि आप लोग जानते है रोमन रेंज के आने से पहले डीन आमरोस ने इस बात को officially announce कर दिया था कि April में जाकर जब डीन आमरोस का contract हत्म होने वाला थो अपने contract को renew नहीं कर रही और इसके चलते डीन आमरोस ने मिनने के बाद WWE कंपनी को leave करने वाले है जो कि बाद WWE की तरफ से अभी भी officially पूरी तरह से confirm है और अभी हम ये मान कर चलने कि ये कोई भी storyline का part नहीं है लेकिन सडली हमें देखने को मिलता है एक twist और वो ये कि Roman Reigns हमें सडली देखने को मिलते है जो कि किसी ने expect नहीं किया था कि इतनी जल्दी Roman Reigns हमें Rocky Storylines पर देखने को मिलेंगे और इवन आज वा के episode में हम लोग ने जिस तरह से देखा ये बात पुछी तरह से confirm होगे कि Roman Reigns लगातार full time वापस आ चुके हैं WWE के अंदर तो Roman Reigns के आने के बाद जो situation है वो सच में बहुत ज़्यादा बदल चुकी है मुझे नहीं पता Dean Ambrose की जो बाते ही storyline का part है पर क्या है लेकिन इसमें शायद हमें अब एक बहुत बड़ा change देखने को मिल सकता है तो इस तरह से याँपर one last time का मतलब WWE ये कहना चाहरी है कि जो shield का reunion है वो आकरी बार हो रहा है क्योंकि Dean Ambrose ब WWE में नहीं टिकने वाले है और जैसे कि हम लोगों ने रॉक की एपिसोड में Roman Reigns के प्रोमस अग्रों में सुना था उन्होंने का कि हम नहीं पता हम लोग कब तक एकसांथ है याँपर ये नहीं पता कि कल क्या हो जाए कि इतना टाइम हम एकसांथ रहें चल गे थी कि Roman Reigns इस बात को समझ रहें और इसलिए उन्होंने कहा कि शीर्ट को कर लेते हैं लेकिन आंके डबल डॉली ने ऐसा क्यों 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 यहां पर डबल डॉली को यह चीज़ मेंशन करने की जरुरत पड़े वन लास ताइम वाली थी को वह ज़स्ट यहां पर के एपिसोड में हम लोगों ने यहीं देखा तो क्या सच में डीन आवरो जबल डॉली कमपनी छोड़कर जा रहें वेल यहां पर हो सकता है जो सिचेशन है वह बहुत ही जादा अलग हो और हमें एक बहुत एक गुड़ डूली की तरफ से देखनी को मिल जाए और वह यह की डीन आवरोस कमपनी को लीव नहीं करने वारे है जैसकि मैं आपको बता चुका हूँ कुछ तैम पहले रोमान रेंस ने खा कि वह देख लेंगे जब उनसे पूछे है कि डीन आवरोस के कमपनी चोड़ कर जा रहें तो इस पर रोमान रेंस ने कहा कि वह इस चीज को देख कि Roman Reigns के आनके बाद सड़नली कैसे Dean Ambrose के बुकिंग में चेंजिस देखने को मिल रहे हैं और एकदम से उनका हील वाला करेक्टर था अब वो ऑविसली हम कह सकते हैं जाई चुक है क्योंकि उन्हें ने शीर्ड को यहाँ पर जॉइन कर लिया है लेकिन रैसल मीन है कि बाद जाकर हमें बहुत बड़ा सर्पाइस मिलेगा जब सड़नली हम यह पता चलेगा कि Dean Ambrose कंपनी चोड़कर नहीं जा रहे है ऐसा कुछ लेकिन हो सकता है in coming time में Dean Ambrose की situation में उनके स्टेटस में बहुत बड़ा चेंज देखनी को मिले और यह वन लास्ट टाइम वाली टर्म जो है सिर्फ एक स्ट्रोलान का पार्ट बनकर रह जा और बाद में Dean Ambrose डवलोवली के साथ कॉंट्रैक को साइन कर ले तो आसले से य। ले वाई वाई में नेक्स्वीडियो